मेथी मटर मलाई बना रहा हूँ आज। एकदम सिंपल तरीके से बनाएँगे और मेथी की ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी भी लगती है। तो ये रेसिपी घी में बनाएँगे तो दो से तीन टेबलस्पून घी मैंने ऐड कर दिया है। घी अच्छे से मेल्ट होने दीजिए, अच्छे से गर्म हो जाए, उसके बाद कुछ खड़े मसाले डालने हैं। एक टीस्पून जीरा, एक से दो तेज़ पत्ते, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन हरी इलायची। मसाले डालते ही इसमें प्याज ऐड कर देने हैं। दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज मैंने ऐड कर दिए हैं। अब आपको मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छे से भूनना है। एक बार ये प्याज हल्के से ब्राउन हो जाए, इस स्टेज पे मैं इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रहा हूँ और साथ ही में दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें मैंने ऐड कर दी है। अब अदरक लहसुन का कच्चापन निकालने के लिए इसे एक से दो मिनट पकाना है। तो एक से दो मिनट पकाने के बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के पिसे हुए टमाटर ऐड कर रहा हूँ। अब टमाटरों को भी अच्छे से पका लेना है, जब तक मसाले में से घी अलग नहीं हो जाता और इसमें लगभग 15 से 20 मिनट का टाइम लग जाएगा। अब लगभग 15 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हो कि टमाटर अच्छे से पक चुके हैं और घी मसाले में से अलग हो गया है। अब गैस कम करके कुछ सूखे मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर फटाफट से सारे मसालों को मिक्स कर लीजिए। अब क्योंकि सूखे मसाले बहुत जल्दी जल जाते हैं, इसलिए तुरंत ही इसमें एक कप ताज़े हरे मटर डाल दीजिए और साथ ही में एक छोटा बंच मेथी का मैंने फाइनली चॉप करके रखा हुआ है, वो मैं ऐड कर रहा हूँ। मेथी और मटर को इन मसालों के साथ दो मिनट भूनेंगे। मेथी और मटर को दो मिनट तक भूनने के बाद इसमें एक से डेढ़ ग्लास गर्म पानी ऐड करेंगे और अब हमें मेथी मटर को लगभग 10 से 15 minute low to medium flame पर पकाना है। मेथी जो है वो अच्छे से पक जानी चाहिए, उसका जो कड़वापन है वो हल्का सा कम हो जाना चाहिए। पंद्रह मिनट यहाँ हो गए हैं, मेथी और मटर दोनों अच्छी तरह पक गए हैं। अब गैस को बंद कर दीजिए और तीन चौथाई कप फ्रेश क्रीम या फिर घर की मलाई ऐड कर दीजिए और साथ ही में बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिलाइए। एक चीज़ का बस ध्यान रखना है, आपको मलाई को या फिर क्रीम को ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो क्रीम से फैट अलग हो जाएगा और सब्ज़ी का टेक्सचर चेंज हो जाएगा। तो अपनी ये मेथी मटर मलाई बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी और बनाना भी बहुत ईजी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक और एक कमेंट। जल्दी मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टाटा।